मूली का पराठा यूँ तो खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है, लेकिन कुछ लोग शिकायत करते हैं कि वो जब भी मूली का पराठा बनाते हैं उनसे बिल्कुल भी सही से नहीं बन पाता है, क्योंकि सारा मूली का पराठा फट जाता है। साथ ही कुछ लोग शिकायत करते हैं कि मूली का पराठा खाने के बाद में उन्हें बड़ी दिक्कत होती है, क्योंकि इससे बड़ी गैस बनती है। तो आज हम इन दोनों ही समस्याओं का समाधान देखेंगे। कुछ ऐसे टिप्स और ट्रिक्स के साथ मूली के पराठे की स्टफिंग बनाएँगे जिससे ना तो गैस बनेगी और ना ही मूली का पराठा फटेगा। आप देख पा रहे हैं कि कितनी खिली खिली हमारी स्टफिंग तैयार हुई है और ऐसी स्टफिंग जब तैयार हो तो मूली का पराठा फटने का तो कोई चांस ही नहीं है। तो इसे बनाने के लिए हम कर लेते हैं कुछ तैयारी। तो सबसे पहला जो टिप्स है वो यही है कि पराठे बनाने के लिए जो हम मूली ले रहे हैं वो बिल्कुल भी पकी हुई नहीं होनी चाहिए, क्योंकि पकी हुई मूली में पानी बहुत ज़्यादा होता है और वो अपना पानी रिलीज करती है, जिससे पराठा फटने लग जाता है। तो सबसे पहला टिप यही है। और इसको कद्दूकस करने के बाद में हम क्या करेंगे, इसे एक अलग बर्तन में निकालेंगे और उसमें एक से डेढ़ चम्मच नमक मिला के इसे रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। इससे क्या होगा कि मूली अपना पानी छोड़ देगी। मूली अपना पानी तो वैसे भी छोड़ती है, लेकिन जब हम इसमें नमक मिला देते हैं तो वो ज़्यादा से ज़्यादा पानी एक साथ ही छोड़ देती है, जिससे हमें बार बार दिक्कत नहीं होती है। और जब वो अपना पानी रिलीज कर दे 10-15 मिनट में, तो आप देख पा रहे हैं कि कितना पानी इसमें से निकल चुका है। इसको हम किसी कपड़े की सहायता से या फिर हाथों की सहायता से ही हम इस प्रकार से निचोड़ कर इसका पानी अलग कर देंगे। इससे जब इसका पानी बाहर निकल जाता है तो इसका कसेलापन भी निकल जाता है। इससे जो हमारे मूली के पराठे हैं वो भी काफ़ी टेस्टी बनते हैं, क्योंकि पानी की वजह से सारा जो कसेलापन है वो तो निकल चुका है। तो इस प्रकार से हम मूली का जो सारा पानी है वो पहले ही निकाल देंगे तो पराठे बनाते समय दिक्कत नहीं आएगी। साथ ही हम क्या करेंगे कि जब हम स्टफिंग तैयार करेंगे तो हमें उसमें पहले ही मूली नहीं मिलानी है, हमें सारे मसाले मिला देने हैं और मूली सबसे लास्ट में मिलानी है। और लास्ट में मिलाते समय भी हमें उसे एक बार ज़रूर निचोड़ लेना है ताकि जो उसमें पानी दोबारा से बन गया है वो भी निकल सके। आप देख पा रहे हैं कि देखो कितना पानी मूली में से निकल चुका है। तो जब इतना पानी अगर हम निकाल देंगे तो फिर फटने का बिल्कुल भी चांसेस नहीं बचते। तो हम इस प्रकार से मूली का सारा पानी निकाल देंगे और इसके बाद में हम करेंगे तैयारी स्टफिंग बनाने की। ये सारा पानी जो इतना सारा एक साथ निकला है ये सब कुछ नमक की वजह से ही है। जब हम इसमें नमक डाल के रखते हैं तो पानी एक साथ निकल जाता है, वरना तो क्या होता है कि मूली को कद्दूकस करने से थोड़ा बहुत पानी निकल जाता है और जब हम उसमें स्टफिंग के लिए नमक वगैरह डालते हैं तो ये उस समय अपना पानी रिलीज कर देता है। लेकिन जब पहले ही नमक डाल देते हैं तो इस समस्या से हम बच जाते हैं, क्योंकि पहले ही मूली अपना पानी भी निकाल देती है। इसके बाद हम स्टफिंग के लिए मसाले तैयार कर लेंगे और इसमें कुछ ऐसे दो चीज़ें डालेंगे जिससे हमें बिल्कुल भी गैस नहीं बनेगी। एक हमने अजवाइन डाल दी है और साथ ही हम इसमें डालेंगे हींग।
हींग और अजवाइन दोनों ही ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वजह से हमें बिल्कुल भी गैस नहीं होती है। तो जब भी हम मूली का पराठा बनाएं और जिनको गैस की समस्या है वो इस बात का ध्यान रखें कि इसमें हींग मिलाएं और साथ ही अजवाइन, ये दोनों ही हमें गैस नहीं होने देती। तो ये आ, हमारे कुछ टिप्स और ट्रिक्स थे। अब देखो लास्ट में जब हम स्टफिंग में मूली डालेंगे तो इसका पानी एक बार और निचोड़ लेंगे। आप देख पा रहे हैं कि कितना पानी फिर से इसमें से निकल गया है। जब हम लास्ट में स्टफिंग को पराठे में भरे ना, तभी हम उसमें मूली मिलाएं। इससे पानी कम से कम रिलीज होगा और सारा पानी हम पहले ही निकाल चुके होते हैं, तो ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। अब आप देख पा रहे हैं कि हमारी स्टफिंग कितनी अच्छे से बनकर तैयार हो चुकी है। तो जब हम इन टिप्स और ट्रिक्स के साथ स्टफिंग तैयार करेंगे ना, तो हमारे मूली का पराठा बिल्कुल भी नहीं फटेगा। तो ये था स्टफिंग से रिलेटेड हमारा वीडियो कि हम कैसे स्टफिंग बनाएं जिसकी वजह से मूली का पराठा बिल्कुल भी फटे ना। तो आप देख पा रहे हैं कि हमारी स्टफिंग कितनी खिली खिली बनकर तैयार हुई है। और जब इस प्रकार से स्टफिंग खिली खिली तैयार होगी तो मूली का पराठा फट जाए ये तो हो ही नहीं सकता। तो आप भी इन टिप्स और ट्रिक्स के साथ स्टफिंग तैयार की करें और फिर बनाएं आप मूली का पराठा, तो फिर देखना मूली का पराठा फटता है या नहीं। और अजवाइन और हींग डालेंगे तो आपको कभी भी गैस नहीं बनेगी। तो इस प्रकार से हमने कुछ मूली के पराठे से रिलेटेड टिप्स देखे। अगर हम इनको अपनाते हुए मूली का पराठा बनाते हैं तो कोई भी समस्या हमें नहीं आने वाली है। तो ये स्वादिष्ट recipe बनाकर देखें और एंजॉय करें। और अगर कोई भी दिक्कत आती है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.